TunePocket.com.
नमस्कार दर्शकों, मैं दिव्या खोबरे और आप देख रहे हैं J TV BHARAT. आइए रुक करते हैं आज के मुख्य समाचारों की ओर।
अयोध्या से आए अक्षत कलश नानपुर पहुंचा, जिसका नगर में पालकी में अक्षत कलश रखकर पूरे नगर में बैंड बाजों के साथ नगर भ्रमण किया। नगर की सनातनी माता बहनों ने अक्षत कलश का पूजा अर्चना की गई। राम मंदिर प्रांगण से विशाल जुलूस निकाला गया, लगभग छह घंटे चले। इस समारोह में हजारों की संख्या में माता बहनें व पुरुष वर्ग नाचते गाते चल रहे थे। राम के भजनों पर युवा टोली थिरकते चल रही थी। अक्षत कलश का पूजन माता बहनों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। सर्वप्रथम अक्षत कलश का पूजन कवाट पावड़ के क्षेत्र में धर्म की अलग जगह रहे विगत पांच वर्षों से धर्म जागरण का वनवासी क्षेत्र में कार्य कर रहे संत नरसिंह महाराज जी और कार सेवक श्री तेजमल जी सोनी ने किया। पूरे नगर में यात्रा निकालकर पुनः राम मंदिर पर आरती के साथ समापन किया गया। आरती के पूर्व अतिथि प्रांत विधि टोली के सलाहकार रेमसिंह जी डुडवे ने इस 500 वर्षों के कालखंड का की घटना का विस्तार से बताया। उन्होंने कहा कि प्रथम प्रभु राम को टेंट से भव्य मंदिर तक विराजित करने के पीछे कई सनातनी भाइयों बहनों ने बलिदान दिया है। आरती पश्चात प्रसादी वितरण की गई।